धन्यवाद संजय जी, आप सभी को शुभकामनाएं, आप सभी का स्वागत है। इससे पहले कि मैं अपने इस प्रेस वार्ता को आरंभ करूं, आज माननीय डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को श्रद्धांजलि देते हुए आज उनकी महापरिनिर्वाण दिवस है, मैं उनके चरण कमल में नमस्कार करता हूं। भारतीय जनता पार्टी उनको नमन करती है। जिस प्रकार से बाबा साहेब अंबेडकर ने जिस संविधान का निर्माण किया, सुचिता की बात की, और कांग्रेस पार्टी ने विगत इतने वर्षों से इसी संविधान की धज्जियां उड़ाई, भ्रष्टाचार के माध्यम से देश के हर कोने में भ्रष्टाचार का संदेश फैलाया, Christian Michel के आने के बाद ऐसा ही एक नजारा कांग्रेस पार्टी के दफ्तर में देखने को मिल रहा है। The Congress party is completely rattled after the extradition of Christian Michel. Day before yesterday, Christian Michel, because of the efforts of Modi government, was brought back to India. Every political party and everyone and anyone who wants to fight against corruption should have welcomed this move. But ऐसा हुआ नहीं। कांग्रेस पार्टी के तमाम नेता दुखी दिख रहे थे, गमगीन थे, and they appeared rattled. They know the reason. और केवल दुखी दिख ही नहीं रहे थे, they were just not rattled, but they had sent their team to defend Christian Michel. Christian Michel को बचाने के लिए कांग्रेस ने अपने टीम को भेजा था। कल हमने पूरे दिन मीडिया के माध्यम से देखा कैसे आल्जो के जोसेफ, जो उनके नेशनल हेड हैं लीगल टीम के, यूथ कांग्रेस के, वो अपॉइंटेड थे बतौर वकील Christian Michel के। Christian Michel के लिए वो अपीयर हो रहे थे। बहुत अफरा तफरी के पश्चात कांग्रेस पार्टी ने जो ड्रामा किया है, Congress party went to the charade of removing Aljo K Joseph from the party. ये कांग्रेस पार्टी का चाल, चरित्र और चेहरा है। This is the real face of Congress party. While there is a family within the Congress party which is spending sleepless nights after the extradition of Christian Michel to India, the same family has appointed its own pointsman to defend Christian Michel. वो जो परिवार, वो जो कोट अनकोट फैमिली है कांग्रेस पार्टी की, जो कांग्रेस पार्टी चलाती है, वो फैमिली को नींद नहीं आ रही है जब से Christian Michel भारत लाया गया है। और इसलिए उन्होंने अपने पॉइंट्समैन को बतौर वकील Christian Michel को डिफेंड करने के लिए लगाया है। और आज तथ्यों के आधार पर हम आपको दिखाएंगे कि कंप्लीट कांग्रेस पार्टी, पूरी की पूरी कांग्रेस पार्टी Christian Michel के पीछे बचाव की मुद्रा में खड़ी है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी की सरकार जो देश के पैसे को बचाना चाहती है, और एक तरफ कांग्रेस पार्टी जो Christian Michel को बचाना चाहती है। बंधुओं, थोड़ी देर में हम वीडियो भी दिखाएंगे, अभी पूरा बोल लूं मैं, उसके बाद वीडियो भी दिखाएंगे। कल एक इंटरव्यू में ये जो एल्जो के जोसेफ हैं, जो कांग्रेस पार्टी के सदस्य हैं, इस एल्जो के जोसेफ जी ने कहा कि somebody had asked me to become the lawyer of Christian Michel. मुझे किसी ने, quote unquote, somebody had asked me कि मैं Christian Michel को बतौर वकील रिप्रेजेंट करूं। बंधुओं, मैं आपसे यह सवाल पूछना चाहता हूं, अगर उनके नेशनल लीगल टीम के हेड, उनके अध्यक्ष कह रहे हैं कि समबडी हैड आस्क्ड मी, तो ये समबडी कौन होगा? In a party where everyone else apart from that somebody is a nobody, who is the somebody? केवल दो लोग ही समबडी हैं कांग्रेस पार्टी में, बाकी तो सब नोबडी हैं। तो I believe it is not a rocket science to guess who is the somebody. ये समबडी कौन है, इसका जवाब कांग्रेस पार्टी दे। और जहां तक एल्जो के जोसेफ को पार्टी से निकालने की बात है, ये ड्रामा तो हमने मणिशंकर अय्यर के साथ भी देखा है, ये ड्रामा तो हमने संदीप दीक्षित के साथ भी देखा है। पहले निकालते हैं, चुनाव खत्म हो जाता है और उसके बाद उन्हें प्रमोशन देके एआईसीसी के सेक्रेटरी इत्यादि बनाया जाता है। संदीप दीक्षित के विषय में प्रधानमंत्री जी ने अभी विगत दो दिन पहले बोला, उन्हें प्रमोशन दिया गया है। अब कुछ दस्तावेज हम आपको दिखाएंगे। ये कोर्ट का ऑर्डर है कल का। In the court of Shri Arvind Kumar, special जज सीबीआई, पटियाला हाउस कोर्ट, न्यू दिल्ली। आप इसमें देख सकते हैं कि जो दो गुट हैं, कौन Christian Michel के साथ है और कौन Christian Michel के खिलाफ लड़ रहा है। जो Christian Michel के साथ, उसके साथ हैं और उनके लिए लड़ रहे हैं, who are the lawyers of Christian Michel? Shri Aljo K Joseph, Shri Vishnu Shankar and Shri Ram Prakat are the counsels for accused Christian James Michel. ये तीन लोग हैं। पहला नाम एल्जो के जोसेफ, उसका तो अपॉइंटमेंट लेटर आप सबने कल चलाया था। ये अपॉइंटमेंट लेटर है कांग्रेस पार्टी में कि स्ट्रेंथनिंग राहुल गांधीज हैंड, उनको जो अपॉइंटमेंट चार महीने पहले दिया गया था कि राहुल गांधी के हाथ को मजबूत करना है, इसलिए आपको अपॉइंट कर रहे हैं, वो मजबूत कर रहे हैं, Christian Michel को बचा रहे हैं। दूसरा नाम है Vishnu Shankar. Who is Vishnu Shankar? Vishnu Shankar's father is Chittara Madhu. Chittara Madhu is the KPCC executive member, Kerala Pradesh committee executive member, Kollam, Kerala. Kollam के रहने वाले हैं इनके पिताश्री और ये केपीसीसी के एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं। ये केरला के एक बहुत बड़े कांग्रेस के नेता हैं चित्तरा मधु, और उनके सुपुत्र का नाम है विष्णु शंकर। तो स्वाभाविक रूप से वो भी कांग्रेस पार्टी है। जोसेफ भी कांग्रेस पार्टी, विष्णु शंकर भी कांग्रेस पार्टी। और तीसरा वकील कौन है? श्रीराम प्रकट। ये कौन है? ये भी एनएसयू के मेंबर रह चुके हैं अपने कॉलेज दिनों में। और आपको जान के आश्चर्य होगा, हमें तो आश्चर्य नहीं हो रहा है क्योंकि असली चरित्र को कांग्रेस पार्टी का हम जानते हैं, कि ये जो तीनों वकील है ये कभी ना कभी कांग्रेस के जो बड़े वकील रहे हैं, चाहे वो सलमान खुर्शीद रहे हैं, चाहे कपिल सिब्बल रहे हैं, इनके नीचे काम करते हैं, इनके नीचे प्रैक्टिस करते हैं। Isn't this, friends, too much of a coincidence?
कि सारे कांग्रेस के वकील जैसे ही Christian Michel एक भगोड़ा, अ फ्यूजिटिव, वो जैसे ही भारत में लैंड करता है, तमाम कांग्रेस के वकील, कांग्रेस के बड़े लीडर उनके पीछे बचाने में लग जाते हैं। Isn't this too much of a coincidence? और देखिए, ये तो जो नाम है, इनको कांग्रेस पार्टी को लग रहा था हम सब देख नहीं पाएंगे, ये छोटे नाम प्रोजेक्ट करके बड़े चिदम्बरम, कपिल सिब्बल, सलमान खुर्शीद इनके पीछे खड़े होते हैं। इतने बड़े लोगों के साथ ये प्रैक्टिस करते थे। आज ये गांधी परिवार को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, या मैं पूछूंगा किसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं? Who is the somebody? We have four charges against the Congress party and we want the Congress party to give an answer. अभी अभी और भी कागज है, इसकी भी खुलासा हम करेंगे। Four charges. Charge number one, Congress party, isn't this too much of coincidence that all these people who are lawyers of Christian Michel in some way or other belong to your party? Isn't this the extended hand of 10 Janpath which is working to protect Christian Michel? This is charge number one. And I will submit some papers to this effect. I will in fact turn the pages. ये जो मैंने आपको दिखाया था कल सीबीआई कोर्ट, अरविंद कुमार जी के कोर्ट का पेपर, इसमें आप दूसरे नंबर पन्ने पे आइए। On the other hand, the learned counsel for the accused had vehemently opposed the remand application. Learned counsel for accused submitted that there is no need for PC remand of accused and none of these documents have been produced in any international court. ये जो तीन वकील थे, कांग्रेस पार्टी के वकील, जो Christian Michel को बचाने की कोशिश कर रहे थे, उन्होंने कल सीबीआई कोर्ट में कहा कि किसी प्रकार की रिमांड की आवश्यकता नहीं है। ये Christian Michel तो आ गया भारत, वो तो सर पकड़ के बैठे ही हैं, तो family in the Congress party sir पकड़ के बैठे हैं, स्लीपलेस नाइट्स है, तो वो बोल रहे हैं रिमांड की आवश्यकता नहीं है। क्या पूछताछ करोगे Christian Michel से, उसे रिमांड देने की कोई आवश्यकता नहीं है। ये कांग्रेस पार्टी अपने वकीलों के माध्यम से कोर्ट में कल जेरा कर रही थी। और अब मैं जो बताने वाला हूं, ये कांग्रेस पार्टी की पूरी तरह से कच्चा चिट्ठा खोल देगा। The CBI, ये जज लिख रहे हैं, the CBI shall get the accused medically examined as per rules. The accused shall also be entitled to get assistance from his advocate during interrogation. जब इंट्रोगेशन होगा तब उनके जो वकील हैं Christian Michel के, वो असिस्ट करेंगे। मतलब आप सोचिए, ये जो तीन लोग कांग्रेस के हैं ये असिस्ट करेंगे जब इंट्रोगेशन होगा। The CBI will permit learned counsel for accused Shri Aljo K Joseph for his और his associate Shri Vishnu Shankar, जिनके पिता कांग्रेस के बड़े लीडर हैं, और श्री श्रीराम प्रकट जो खुद कांग्रेस में रह चुके हैं, to assist the accused between 10 AM to 11 AM and from 5 PM to 6 PM on each day. हर दिन दो बार घंटों के लिए ये जो कांग्रेसी लीडर हैं ये चिपक के रहेंगे Christian Michel के साथ कि Christian Michel क्या बोलता है, इससे क्या पूछा जा रहा है, किसका नाम ले रहा है, क्या दस्तावेज दिखा रहा है। Friends, isn't this the extended hand of Congress party working to protect, quote unquote, the family in the Congress party? मैं कांग्रेस पार्टी की फैमिली की बात कर रहा हूं, family in the Congress party. Congress का हाथ Christian Michel के बचाव के साथ। Clear cut case, open and closed case. Number two allegation, ये केवल Christian Michel को बचाने के लिए तीन कांग्रेसी वकील उसके अंदर रहेंगे ऐसी बात नहीं है। ये सीबीआई और तमाम देश के एजेंसियों को संदेश भी दिया जा रहा है। It's a message to all the agencies that the Congress party stands rock solid behind Christian Michel. ये जो इंस्टीट्यूशंस को सबवर्ट करने की आदत है कांग्रेस पार्टी की, they wanted committed bureaucracy, committed judiciary etcetera during the emergency. This is the mindset of the Congress party कि इंस्टीट्यूशंस को धमकाना, उनको डराना और उनको दिखाना कि देखो हम Christian Michel के पीछे खड़े हैं। तीसरी बात, कल मीडिया में चर्चा हो रही थी, बड़े लोग कह रहे थे कि ये कांग्रेस का सेल्फ गोल हो गया। भाई साहब, ये कांग्रेस पार्टी बहुत पुरानी पार्टी है, शातिर पार्टी है, ये सेल्फ गोल नहीं है कि कांग्रेसियों ने अपने वकीलों को लगाया है। This is a calculated move by the Congress party to see to it कि मामा Christian Michel, Mama Christian Michel is protected. Now देखिए, ये पूरा का पूरा आप यहां कुछ और कागज में दिखा रहा हूं। ये, ये जो चिट्ठी है ये अभी हमने किसी चैनल में देखा है, कल दिखाया गया था एक सम्मानित चैनल में भी। किस प्रकार से ये लेटर है Christian Michel and Guido Haschke का, ये मीडिया में भी है, सबके पास है ये चिट्ठी, मगर हमारे पास जब मिला आपके माध्यम से तो हमने अपना फर्ज सोचा कि हम दिखाएं इसको। ये Christian Michel और गुइडो हास्के का चिट्ठी है और ये चिट्ठी फेन मैकेनिको को लिखा गया था। फेन मैकेनिका वो कंपनी है जो ये हेलीकॉप्टर बनाती है, कि 42 मिलियन डॉलर हमें मिला है, मगर ये 42 मिलियन डॉलर पूरा नहीं पड़ता है। 28 मिलियन डॉलर, डॉलर यूरो, 28 मिलियन यूरो तो हमें केवल एक फैमिली को देना है। 28 million euro has to be given to one family. और इसलिए पूरे वैल्यू का, पूरे कॉन्ट्रैक्ट का 5% हमें इस परिवार को देना है। अब who is the family, मैं कुछ नहीं बता रहा हूं, जो चिट्ठी में है family, who is the family. और यहां एक परिवार है कांग्रेस पार्टी में, मैं कांग्रेस पार्टी की बात कर रहा हूं, यहां एक परिवार है जो किसी भी कीमत पर Christian Michel को बचाना चाहती है। अपने वकीलों के पूरे गिरोह को उन्होंने Christian Michel को बचाने के लिए भेजा है। यह सवाल हम पूछना चाहते हैं कि देखिए, जब राम मंदिर के केस में कपिल सिब्बल जी केस लड़ रहे थे तो कांग्रेस पार्टी ने कपिल सिब्बल को विड्रॉ कर लिया, केस से विड्रॉ किया, कपिल सिब्बल जी को पार्टी से नहीं निकाला।
अभिषेक मनु सिंघवी जब केरला लॉटरी केस लड़ रहे थे तो अभिषेक मनु सिंघवी को केरला लॉटरी केस से विड्रॉ किया, पार्टी से नहीं निकाला। मगर जब कांग्रेस के लोग Christian Michel का केस लड़ रहे हैं तो पार्टी से निकालने का नाटक क्यों है? केस से क्यों नहीं विड्रॉ किया? केस से इसलिए विड्रॉ नहीं किया मेरे मित्रों, क्योंकि किसी भी कीमत पे दस जनपथ अपना व्यक्ति, अपना वकील, अपने लोग Christian Michel के पास चाहती है। Under any circumstance ten Janpath wants that its own people should be in touch with Christian Michel. Party से निकालने का ढोंग, मगर असलियत तो है कि Christian Michel का बचाव और क्या होता है अंदर की पूरी खबर दस जनपथ तक पहुंचे। Because in a party where everyone else is a nobody, there is only one family which is somebody. Thank you, friends. Any questions from your side? Yes, Payal.
You've been making these various charges and you know, uh,
Uh, if you can give us one second, because I wanted the video to be played. Uh, I had forgotten in the melee of the, this thing. I'll just, we'll hear the video and then the questions. आवाज।
करने के लिए कांग्रेस पार्टी से आप जुड़े हुए हैं, तो ये आइडिया कहीं से था आपको कि ये कितना बड़ा मामला है पार्टी के लिए और ये पूरा मामला?
See, for me it is, uh, मेरे लिए एक, एक खाली केस है। एक मामला का it's a different issue. It is a case. Somebody asked me to appear. So there is a request as a lawyer. I am discharging my duties. That's it. I am the national in charge for the legal department in Youth Congress.
आपने देखा कि इन्होंने कहा कि somebody had asked him and he was discharging his duty. हमने भी यही सवाल पूछा कि आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके राहुल गांधी बताए who is the somebody in a party where everyone else is a nobody. Yes, Payal, sorry for interrupting you, you were asking a question.
Uh, was also with Narendra Modi. How about that uh, for the BJP to counter?
See, in fact, these questions were counted by the, uh, countered by the respective leaders. We had seen as to how, when the issue of the culprits came into being, the lawyers withdrew themselves and any amount that had been paid were given back. So this is how the conscience of our leaders are extremely clear. But in this case, not just one lawyer, but all the lawyers who are representing Christian Michel are Congress Party members and leaders. Isn't this a too much of coincidence is our question. Yes, Aditi?
The documents that you were
See, as far as the Congress Party and the present president, Mr. Rahul Gandhi, is concerned, he has self-declared that मैं confused हूँ, I am confused. Only a few days ago, the same Congress Party was saying, Michel कब आएगा, Michel कब आएगा, Michel कब आ गया? और जब आ गया है, Michel क्यों आया, Michel क्यों आया, Michel क्यों आया? The Congress Party has to be clear in its stand. कब आएगा से क्यों आया? This only shows the confounded confusion of the Congress Party only because of the fact that Congress is married to corruption.
कब वो माफी मांगेंगे?
देखिए, जहां तक कांग्रेस पार्टी का सवाल है, मनीष जी आपने सही सवाल पूछा है। वो वीडियो हम सबने देखा है। वो वीडियो जिसमें नवजोत सिंह सिद्धू के ही रैली में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगते हैं और कांग्रेस पार्टी उस पर चुप रहती है, कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी के तासीर को, कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी के चाल चरित्र और चेहरे को दिखाता है। एक तो चोरी ऊपर से सीना जोरी और उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। इस डेमोक्रेसी में मीडिया कोतवाल का काम करती है। इस लोकतंत्र में मीडिया एक ऐसा स्तंभ है जिसके बिना देश आगे नहीं बढ़ सकता है। और जब मीडिया सच्चाई से अपना काम करके सत्य को प्रदर्शित करती है, उस मीडिया के ऊपर कलंक उछालना, कालिख फेंकना, ये कांग्रेस की आदत पड़ चुकी है। याद रखिए, इमरजेंसी के दिनों से कांग्रेस पार्टी का इस प्रकार का व्यवहार रहा है कि वो committed media, committed judiciary, committed bureaucracy चाहते हैं। और अगर आप सच्चाई के साथ खड़े होंगे तो ये कांग्रेस पार्टी को पसंद नहीं आएगा। हम बधाई देते हैं आपके चैनल को कि आपने सच्चाई का साथ दिखाया, आपने सच्चाई का साथ लिया। इसी प्रकार से हम सबको कांग्रेस पार्टी के उन तमाम नेताओं को जो पाकिस्तान के साथ खड़े होते हैं जवाब देना होगा।
सर, इससे जुड़ा एक और सवाल है कि हम बार बार पाकिस्तान फर्स्ट हो रहा है।
देखिए, जहां तक कांग्रेस पार्टी की नीति है, उनकी नीति एक ही है, मोदी से घृणा करो। उनकी नीति एक ही है, भारतीय जनता पार्टी से घृणा करो। मोदी जी से और भारतीय जनता पार्टी से घृणा करते करते कब वो पाकिस्तान से प्यार करने लगते हैं वो खुद ही नहीं जान पाते हैं। मणिशंकर अय्यर जी का जाके पाकिस्तान में कहना मोदी को हटाना होगा, सलमान खुर्शीद जी का पाकिस्तान में जाके पाकिस्तान के पक्ष में बोलना, मोदी जी के खिलाफ बोलना, और नवजोत सिंह सिद्धू जी का जाके कमर बाजवा को गले लगना और यह कहना कि दोबारा भी मुझे मौका मिलेगा तो मैं उनसे गले लग जाऊंगा, खुद दक्षिण भारत के खिलाफ कहना और पं, और पंजाबी होने के नाते मैं कमर बाजवा से गले लग रहा हूं और मुझे बड़ा खाना पाकिस्तान का, पाकिस्तान का कल्चर अच्छा लगता है, यह कहना कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी के असली चरित्र को दिखाता है।
संबित जी, कोलकाता में रैली निकालने के लिए बड़ी दिक्कत आ रही है BJP को, आज कोर्ट भी जाना पड़ रहा है, तो ऐसा टकराव की स्थिति राज्य सरकार के साथ क्यों बन गई?
विक्रांत जी, देखिए, जहां तक कलकत्ता का सवाल है, जो आपने प्रश्न पूछा कि रैली निकालने में दिक्कत है, वहां तो जिस प्रकार से ममता जी की हिटलर शाही चलती है वो हमने देखा है। पहले भी जब भी देश के पक्ष में भारतीय जनता पार्टी या संघ ने किसी प्रकार के रैली या किसी प्रकार की उद्बोधन की बात की, और भारतीय जनता पार्टी तो पॉलिटिकल पार्टी है, दुर्गा पूजा तक के लिए, रामनवमी तक के लिए कोर्ट का आदेश लेना पड़ता है और हर बार कोर्ट में जाकर ममता बनर्जी को फटकार मिलती है। याद करिए, दुर्गा पूजा के विसर्जन को रोकने की कोशिश, पूजनीय रामनवमी के प्रोसेशन को रोकने की कोशिश, दोनों में फटकार मिली। माननीय मोहन भागवत जी के स्पीच को वहां बॉयकॉट करने की बात की गई, उनको परमिशन नहीं मिला, उसमें भी कोर्ट को, कोर्ट को इंटरवीन करना पड़ा, फटकार मिला।
राष्ट्रीय अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टी यशस्वी श्री अमित शाह जी के रैली को वहां रोकने की कोशिश, उसमें भी कोर्ट को फटकार ममता बनर्जी को लगाया कोर्ट ने। हर बार कोर्ट के फटकार खाने के बाद भी ममता बनर्जी तुष्टिकरण की राजनीति के लिए, अपीजमेंट की राजनीति के लिए इस प्रकार की राजनीति करती है। देश देख रही है और जैसे कि अमित शाह जी ने कहा है, 26 से अधिक सीटें लाकर लोकसभा में वहां पर वेस्ट बंगाल में जनता जवाब देगी।
एक इंग्लिश में बोल दीजिए इसको।
See, as far as, uh, Bengal is concerned, the dictatorship of appeasement of Mamata Banerjee is extremely clear. The policy of appeasement of Mamata Banerjee has gone to the extent that every time she bans a rally of RSS or BJP, she is being reprimanded by the court. We had seen yesterday's as to how she had banned Mr. Amit Shah's rally. The court gave a reprieve. Court, in fact, reprimanded Mamata Banerjee. She had banned a rally of, uh, Adarniya Mohan Bhagwat ji, and she was reprimanded by the court. Even to the extent that she had banned the Visarjan of Durga Puja, she was reprimanded by the court. She had banned Ram Navami Yatras, she was reprimanded by the court. Despite the fo- fact that the court has been speaking against her, Mamata Banerjee does not learn her lessons because she is busy with politics of appeasement.
Doctor Patra,
See, I firmly believe that a case which is under investigation by an SIT which has been firm, which has been formed by the state government, I should not be reacting before the SIT comes out with its report. We all have to be extremely responsive when we are sitting on a high dais, so we will wait for the SIT report.
नहीं कंसल्ट किया गया है।
तो इस पे सरकार जवाब देगी ना, हम तो पार्टी के प्रवक्ता हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.